साथियों नमस्ते यह मनिकर्ण यह माचल का एक जेगे हैं जहां पर श्यूमंदिर और आप देखेंगे कि इतना अद्बुत यह नजारा आपको दिखेगा कि शायदि से पहले कभी आपने नहीं देखा होगा जो लोग ऐसा सोचते कि इश्वर नहीं है वह इसे देखने के बा उबलते हुए पानी के कुंड अब देख रहे हैं इतनी तेज यह पानी उबल रही है कि जिसको शायद किसी साधन के माध्यम से इतना तेज उबाल नहीं कर सकते और यहां पर यह कुंड है जहां पर सभी लोग उस्नान करते हैं उस कुंड में जब प्रवेश करो तो लगता सरीर जल जाएगा लेकिन प्रवेश करने बाद टेंपरेचर जो है सरीर का एकदम बराबर हो जाता है और सरीर में कोड़ी भी पीडा नहीं होती है इसके ताप के कारण तो सचमुच पूरी तरह अद्बुत है यह और आप उदर देख रहे हैं ढखा हुआ पात्र है जिसमे यह भोजन पकाते हैं चावल पकाते हैं डाल पकाते हैं तो सचमुच यह पूरा द्रिश अद्बुत है और इसकी मौजुद्गी से ऐसा यकीनन हर कोई मान लेता है सहद में और सच में मानने को मजबूर हो जाता है कि इस स्रिस्टी में कोई ऐसी शक्ति है जिसकी वज़े स संचालित हो रही है और अपने कार्य में सब कुछ अपने समय पर हो रहा है यह आप जो ने देखा नदी पह रही है पहाड़ों की बीच से वह पारवती नदी के नाम से जानी जाती है और इस जगह पर हमें जिस जगह को कहते हैं मनी कर्ड इमाचल प्रदेश का यह बहुत यह बहुत ही बड़ा उबलता हुआ पानी के कुंड है किस तरफ देखें आपको समझ में आएगा कि कितना बड़ा धुन्द है यहां की ताक होगी देख करके यकीन नहीं हो सकता कि यह शम्ता एक ताक पाई जाती है जरूर आईए मनी कर्ड इमाचल प्रदेश के इस खुश्रों जगह पर